आज के इस वीडियो में हम complete करेंगे chapter check-up 15 class 8th Oxford Maths में से इस chapter check-up में हमें करना क्या है एरिया और perimeter के बारे में study करना है हमारे चैनल पर आपको औरेड़ी सभी exercises और chapter check-up मिल जाएंगे 6, 7, 8 के Oxford Maths के चली स्टार्ट करते हैं इसको length ब्रेट्थ और रेक्टेंगुलर फेल्ड और रेशो लेंध और ब्रेट्ट यहां पर लेंध और नहीं गिवन है दा एरिया ऑफ तो एरिया हमें दे रखा है और लेंथ ब्रेंट रेशियो में गिवन है तो मैंने आपको पहले एक्सरसाइज के दोराम भी पताया था जब रेशियो में गिवन हो तो इसको आप एक्स लगा के लेट किजिए 5X और 3X ठीक है अब एरिया गिवन है तो if a fence is to be made at the rate of 350 per meter इस rate से हमें fence करनी है मतलब चारो तरफ दिवार करनी है या कुछ आप लगा सकते हैं how much will it cost कितना कोस्ट आएगा तो से पहले हमें इसका perimeter पता होना चाहिए तब ही हम जो है कोस्ट बता पाएंगे perimeter के लिए हमें डेमेंशन र्डेमेंशन के लिए हमें एजी अरिया गिवन है तो हम यहां प्रिखेंगे लेट लेंथ आपकी हो जाएगी 5a 5 ड़िए साथ एकश अर ब्रेट आपकी हो जाएगी 3x ठीक है अब यहां पर एरिया हमें गिवन है तो हम लिखेंगे एरिया इस इकॉल टू 2160 मीटर स्क्वार अब एरिया का फॉर्मुला बिटे होता है लेंथ इंटू ब्रेर्थ तो यह ज़ेगा 2160 लेंथ की वैल्यू है आपकी 5X और बेर्थ की वैल्यू है 3X इस इकॉल टू 2160 फाइव तरी साथ 15X स्क्वार इस इकॉल 2160 अब यहां से X स्क्वार के साथ जो 15 है इसको अगर आप शिफ्ट करते हैं राइट में तो 2160 डिवाइड बाइड बाई 15 15 की टेबल पर आप डिरेक्ट कैंसल कर सकते हैं इसको 15 बंजा 15 तो 21 में से बच जाएगा तो फिर्से 6 15 फोर्जा 60 अब X स्क्वेर है तो 144 जो है वो 12 का स्क्वेर होता है अब दोनों तरफ स्क्वेर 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 कैंसल तो X की वैल्यू बेटे आगई आपकी 12 अब यहां से हम लेंग और ब्रेड़ बिता देते हैं कितनी होगी लेंग हो जाएगी 5 x x ति फाइम इन टू एक्स तो यहां से 5 x की From 7 см 10mm सिक्स्त की मीटरय और अब यहां से हमें चाहिए पैरीमीटर क्यों चाहिए क्योंकि सक्वेंस करनी है तो यहां do सने चाहिए बंदने फैरीमियंटर लगएगी करम होता है ठीन्य एन्त 50 मॉन्त जो है तो है हमारी 36 तो यह आपका हो जाएगा 2 x 606 369 और इसकी मुल्टिप्लाइ करेंगे तो 2612 2918 और 1119 मेटर इतना जो है हमें फैंस चाहिए तो यहां लिखेंगे हम अब कोस्ट आफ वन मेटर इस इक्वल टू कितना है कोस्ट ऑफ वन मेटर 350 तो आपका कोस्ट ऑफ 192 मेटर वन नाइंटी टू मिटर का कोस्ट कीदर हो जाएगा 350 मुल्टिप्लाइग 192 तो यह हो जाएगा आपका 67 200 मेटर नहीं रूपाई कोस्ट रहते हैं ठीक है तो यह आपका अंसर इस तरह से यह हमें कोडियाड दिया गया है जिसमें डाइगनल 61 मिटर है और जो हमारी लेंथ है वह 60 मिटर फाइंड एरिया के लिए हमें ब्रेट भी चाहिए होती है तो हम पहले ब्रेट निकालेंगे अब यहां पे जो केसे आपका वह है क्योंकि यहां पे यह 90 डिग्री वह क्या होती है हमारी h2 is equal to b2 plus p2 h होता है hypotenuse 90 वाले अंगल के बिलकुल सामने होता है h की value है 61 तो हम यहां लिखेंगे 61 स्कूर इस इक्वल टू बेस है हमारा यह वाला 60 तो 60 स्कूर प्लस यह जो हाइट है हमारी यह हमारी breadth है तो हम यहां पे लिखेंगे breadth की जगा इसको आप excellent कर सकते हो या breadth को b भी रख सकते हो तो यहां से हम इसका square लिखते हैं तो यह हो जाएगा आपका 3721 इस इक्वल टू 60 का square आपका हो जाएगा 66 प्लस बी स्कूर अब यहां पे 3721 प्लस वाला 3600 इधर लेके आएंगे तो माइनस में left hand side में is equal to b2 माइनस करते हैं 1 2-0 2 7-6 1 तो यहां गया 121 121 होता है 11 स्कूर तो यहां पर b की value कितनी आजे कि square से square cancel b is equal to 11 अब means हमारी जो breadth है वो है 11 meter तो हमें इसका area निकालना है तो हम यहां पर लिखेंगे area of courtyard is equal to length into breadth लेंथ आपकी है 60 और breadth आगे 11 तो यहां जाएगा 11 66 तो 660 meter square इसका area हो जाएगा next करते है third find the area of a square x square का area हमें निकालना है whose diagonals in centimeter square whose diagonals are अब इसमें diagonal given है बिटे तो आपको याद रखना है वैसे तो square के area का formula क्या होता है side multiply side लेकिन अगर आपको diagonal given है इसके तो यह होता है d1 multiply d2 divided by 2 तो हम यहां पर first हमारे diagonal है 75 cm 75 तो यह वाले पार्ट का area निकालते हैं 75 x 75 divided by 2 तो इसकी multiply करते हैं तो यहाईगा 56 25 divided by 2 ठीक है इसको अगर आप points में change करोगे तो यह आज अगर 28 12.5 cm square next area is equal to 0.236 0.236 multiply 0.236 अब इसके डिवाइड में 2 है वह हम 2 पर इसको cancel करते हैं तो इसको अगर cancel करेंगे 0.236 तो 0.118 0.118 multiply 0.236 अगर इसकी आप multiply करते हो तो यह आता है 0.027848 अब यह बेटे मीटर स्क्वेर में आपका अंजर आ रहे है अगर आपको इसको cm2 में लेना है क्योंकि यहां पर mention किया गया है तो दो method यह तो आप पहले ही स्को cm में change कर लो या फिर आप यहां पे मीटर स्क्वेर में आपने यहां रखना है वन मीटर स्क्वेर में 10,000 cm2 होते हैं ठीक है तो यह आप अब इसको 10,000 से multiply कर देजिए तो आप देखें अगर इसका point हटाते हैं तो 27848 डिवाइड वाइड कितना है का 1 2 3 4 5 6 0 1 2 3 4 5 6 और multiply by 10,000 करेंगे cm2 बिनाने के लिए 40 आपकी cancel हो जाएंगी 20 के बाद point तो 278.48 cm2 next c part सेम इसी तरह सी यह decimeter में तो इसको हम पहले ही चेंज कर लेते हैं एक बार आपको याद रखने है 1 decimeter में 10 cm होते हैं तो यह हो जाएगा आपका 634 by 100 point हटाएंगे तो नीचे 100 आगया अब decimeter को cm में चेंज करने के लिए 10 से multiply 0 से 0 cancel तो यह आगया 63.4 cm अब हम इसका area निकाल देते हैं area कितना हो जाएगा आपका 63.4 multiply 63.4 divided by 2 ठीक है अब 2 पेस को cancel कर देते हैं 2 3 6 2 बंजा 2 point का point यहां से 14 27 जा 14 अब इसकी हम कर देते हैं multiply तो multiply जब आप करेंगे तो यह आजाएगा आपका 2 0 0 9 और 7 8 और यहां 2 के बाद point लग जाएगा तो यह आपका answer आगया केंटी मेटरे स्क्वार में नेक्स फोर्थ फोर्थ में एकिश्ट्रेंट्स दे लेंथ रधी हाइट आपका सिर्फ दिवारों को paint करना है वैसे आप देखें अगर दिवारों का area हमें लेना हो तो area of walls area of walls इसका formula होता है हमारा 2 into bh plus hl ठीक है ये वैसे cuvoid का होता है 2 into lb plus bh plus hl लेकिन area of walls उनली ये होता है तो आपको यह लिगालना था लेकिन अब हम area to be painted जितना area हमें paint करना है वो कैसे निकलेगा वो निकलेगा 2 into BH plus HL minus area of two doors दो डोर है तो यहाँ पी लिखेंगे area of two into area of door क्योंकि दो डोर है तो area of door को two से multiply किया minus three windows है तो three multiply area of window ठीक है यह हमारा total formula बनेगा अब two into BH plus HL तो two into breadth कितनी है हमारी eight multiply six plus six multiply sorry ten minus two into area of door कितना है two multiply one point five two multiply one point five minus three multiply one point five multiply one अब यहाँ पे हमारा बन जाएगा यह two into eight six six जा 48 six ten जा 60 minus अब इसकी multiply करते है तो two to four four fifteen जा 60 होता है तो six point zero बनेगा यह यह हुद जाएगा four point five ठीक है अब यहाँ पे आप देखे two multiply eight plus zero eight six plus four ten ठीक है minus इन दोनों को हमें minus करना है तो इसको हम six six का six भी रहने दे तो भी चलेगा जिरो लिखने की जोड़त नहीं है four point five तो इसकी multiply करते हैं तो यह आज़ेगा two eight six sixteen two hundred sixteen minus six minus four point five अब इसको solve कर दो तो यह ज़ेगा 210 210 मेंसे four point five को माइनस कर देते हैं तो यह बन जेगा आपका 210.0 minus four point five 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 zero two तो यह आगे आपका two zero five point five meter square इतना एरिया हमें पेंट करना आप पेंट के हिसे हिसाब से करवाने आपको 180 रुपए के हिसाब से 180 रुपई के cost of per meter square cost of one meter square is equal to 180 रुपई ठीक है तो cost of cost of two zero five point five meter square यह कितना हो जाएगा 180 multiply two zero five point five point को हटा दें तो नीचे आजेगा टैन जीरो सी जीरो कैंसल इनकी multiply कर देते हैं तो यह बन गया three six nine nine zero ठीक है इतने रुपए का खर्चा उनका लगेगा ठीक है next करते हैं यह था हमारा question number fourth a rectangular garden 200 meter long 150 meter wide has a path all around it on inner side having a weight three meter तो इसका डाइग्राम किस तरह से बनेगा इसका डाइग्राम कुछ इस तरह से बनेगा एक rectangular garden है आपका इसकी length width वैसे तो है 200 और 150 लेकिन इसके अंदर की तरफ three meter wide एक path है all around it मतलब इसके चारो तरफ ठीक है और three meter है इसकी weight चारो तरफ से three meter three meter and three meter ठीक है इस तरह से है तो हम ही क्या करना है in the center of this plot there is a circular pond of radius seven meter और बीच में है एक circular pond जिसकी radius है seven meter तो what area of the land is left for the lawn and flower beds मतलब flower और बगीचा बनाने के लिए बाकी हिस्सा कितना बच गया अब वैसे तो इतना लंबाई चोड़ाई थी लेकिन बीच में यह रस्ता है और बीच में circular pond तो यह हम सिर्फ अंदर वाला area देखेंगे जो बच गया यह area बचा हुआ है इस पर तो रस्ता बन गया तो अंदर वाली length पर एर्थ लेंगे हम 200 है बाहर वाली length थ्री मिटर इधर चोड़ दो थ्री मिटर इधर तो टोटल कितना चोड़ दिया 6 इसको हम नेम दे देते हैं ए अंदर वाले को पर से माइनस हो गया थ्री मीटर इधर से तो माइनस थ्री माइनस थ्री स्क्षमात कि यहां पर हम लेंगे area area या फिर remaining area लेख देते हैं remaining एरिया फॉर या फिर एरिया लेफ्ट आउट जैसे भी आपको अच्छा लगए आप लेख सकते हैं remaining area कैसे निकलेगा area of a b c d minus area of pond area of pond ठीक है अब a b c d जो है वो rectangle shape में है तो length multiply breadth बनेगा और जो हमारा pond है sorry वो है circular shape में तो pi r square बनेगा तो length into breadth length लेंगे हम 194 multiply 144 minus pi के value होती है 22 by 7 multiply radius है 7 into 7 7 से 7 cancel अब इनकी दोनों की कर देते हैं हम multiply तो multiply करने से बेटे यह आपका बनेगा 27936 minus 22 को 7 से करेंगे 154 इसको minus कर देते हैं तो यह जोगा 277 82 meter square यह area आपका बच जाएगा next करते है sixth the area of triangular billboard is 3.125 meter square यह area हमें given है और triangle shape है तो its base is 2.5 meter long तो triangle shape में आपको पता है base और height होता है base आपका है 2.5 meter तो height कितनी होगी height हमें निकालनी है area हमें given है तो हम यहां पर लेते है area is equal to 3.125 meter square यहां से area का formula base into height divided by 2 is equal to 3 point अगर हम हटा दें इसका अगर नहीं भी हटाते कोई दिकत नहीं है 1.25 इस तरह से आप ले सकते हों और base जो है वह हमारा 2.5 तो हम यहां लेंगे 2.5 multiply h divided by 2 is equal to 3 point अगर हम हटाते हैं तो यह बनेगा 125 divided by 1000 अब 2 इधर जाएगा उपर और 2.5 नीचे तो h is equal to बेटे आपका आजाएगा 3125 multiply में जाएगा 2 और divide में 2.5 अब 2.5 का अगर आप point हटाते हैं नीचे 10 आना है यह पहले से ही divide में तो divide का दिवाइड कहां जला जाएगा उपर इसका point हटाएगा तो उपर 10 आएगा और इसके साथ जो 1000 था वो नीचे रखते हैं 0 से 0 कैंसल कर देते हैं ठीक है अब आप चाहें तो 25 पे इसको इधर कैंसल कर सकते हो 25 की टेबल नहीं आती तो 55 पे करके भी आप कैंसल कर सकते हैं 55 25 5 6 35 to 10 55 25 फिर से 5 पे करोगे तो 125 आजाएगा अब आप टू पर ले सकते हैं को टू बनसे टू टू फाइव जा 10 5 पे इधर ले जाओ 5 10 जा 50 5 25 25 by 10 है और कैंसल करने की जुरूरत नहीं है 2.5 इसको लिख दीजिए यह आपकी आ गई height next 7 ए राइट एंगल ट्रेंगल has hypotanus अब राइट एंगल ट्रेंगल बेटे इस तरह से होती है हमारी इसका hypotanus होता है 90 degree के सामने वाली लाइन यह 13 cm है और one of its side is 12 एक side इसकी 12 cm है what is area अब राइट एंगल ट्रेंगल में यह बेस होता है और यह height होती है तो इसके बिना तो हम area नहीं निकाल सकते तो इसको हमें find out करना पड़ेगा इसको आप x लेट कर लीजिए तो आप लिखेंगे पहले according to pythagoras थे और हम h2 is equal to b2 plus p2 ठीक है यह लिखेंगे आप पहले आपने given भी लिखना है वेटे क्या क्या given है hypotenuse 13 cm one of its side 12 cm फिर आपने यह लिखना है अब hypotenuse हमारा 13 है तो 13 square लेंगे हम base है 12 square इसको आप height भी मान सकते थे कोई इसमें problem नहीं है plus p2 हमें निकालना है 13 square 169 is equal to 144 12 का square होता है plus p2 यहां से 169 माइनस में जाएगा 144 is equal to p2 माइनस कीजिए 9-4 5 6-4 2 is equal to p2 ठीक है तो यहां से 5 square और p2 तो p की value आपकी 5 ठीक है तो p की value आपकी 5 अब यहां से हमें यह पता चल चुकिए है हाइट कितनी है 5 तो हम यहां formula लगाएंगे अब area of triangle का area is equal to base multiply height divided by 2 बहुत जगा पे यह formula कुछ इस तरह से लिखा होता है तो इसमें confuse नहीं होना 1 by 2 multiply base multiply height यह और यह एक same meaning है इनका तो base हो गया हमारा 12 height हो गया हमारी 5 divided by 2 तू बंजा टू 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 सिक्स फाइव जा 30 cm square यह आपका answer है ठीक है next eighth triangular piece of land has one of its angle equal to 90 degree that means जो triangular field है वो right angle triangle shape में आपके पास given right angle में एक angle 90 का होता है यह base और perpendicular और यह होता है hypotenuse इसका area हमें given है तो हम area mention कर लेते हैं यहाँ पे area is equal to 330 meter square if one of side adjacent to right angle मतलब right angle में से एक side आपने लेनी है 11 meter तो किसी को भी आप ले सकते हैं मालीजी हम इसको लेते हैं what is the length of other two side अब इसकी भी length निकाल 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 सकते हैं क्योंकि यह base है यह perpendicular है इसको हम perpendicular P let कर लेते हैं तो यह कैसे निकालेगा हमारा formula area का base into height divided by 2 तो यह होज़ेगा आपका 330 अब बेस की value 11 है तो 11 multiply h divided by 2 is equal to 330 अब 11 जो है multiply में यह डिवाइड में जाएगा और 2 डिवाइड में यह multiply h is equal to 330 multiply by 2 divided by 11 11 बंजा 11 11 3 33 तो 30 आ गया 32 जा 60 यह side आगी हमारी 60 meter अब हम pythagoras theorem का यूज करें क्योंकि हमें h निकालना है hypotenuse तो हम यह लिखेंगे h square is equal to b square plus p square h square करना है हमें तो h hypotenuse निकालना है हमें तो इसको ऐसे रहने देंगे 60 बेस है हमारा 11 square plus 60 square ठीक है तो 11 square 121 plus 60 का square करेंगे 60 36 100 तो यह जाएगा 21 और यह 73 ठीक है अब यह जो होता है यह हमारा होता है 61 का square I think तो यहां से आपका h square 61 square के प्राबर है तो h की value क्या जाएगी square से square cancel 61 तो other two side कि इतनी हो जाएगे हमारी 60 and 61 one next the length of one side of a parallelogram is 125 cm एक side जो है वो 125 cm की है the distance of this side to the opposite side is 60 meter मतलब इस side का opposite side के साथ distance जो है 60 cm का है यही इसकी height होती है सब्सक्राइब है find its area तो एरिया जो है वो कैसी निकलता है बेस इंटू हाइट पर लेलो ग्राम के अरिये का फर्मूला बेस इंटू हाइट बेस हमारा है 125 cm and height is 60 cm तो multiply करेंगे 0 as it is 6 से इसकी कर देंगे हम multiply 125 को 6 से यह हुज एक आपका 750 तो टोटल बन गया हमारा 7500 cm2 next करते हैं 10th 10th वाली में आप देखें the area of parallelogram is 660 square meter तो parallelogram का area जो है वो दे रखा है हमें तो हम यह इसकी एक साइड जो है वो 30 meter long है तो what is the distance of this side from the opposite side तो यह कितना होगा डिस्टेंस इसको हम हाइट लिखते हैं तो तो हम यहां पर लिखेंगे area का formula base into height divided by 2 तो यह होजएगा is equal to base into height divided by 2 is equal to 660 ठीक है अब base जो है वो हमारा 30 है तो हम यहां रखेंगे 30 into height divided by 2 is equal to 660 अब यहां cancel हो तो आप यहीं पर cancel कर सकते हैं 2 पर 15 आ जाएगा ठीक है इसको हम shift कर देंगे right में तो h is equal to 660 डिवाइड बाइ 15 15 की टेबल पर cancel है 15 फोर्जा 60 फिर 6 15 फोर्जा 60 तो आप का answer आ गया 44 मेटर तो आप इसको answer उसी form में दे सकते है distance of this side from other opposite side is 44 meter next करते है 11th find the area of equilateral triangle whose side are equilateral triangle होता है जिसकी तीनों ही side हैं बराबर होती है तो 20 20 और 20 इसका formula बेटे आपको ध्यान अकना है area of equilateral triangle होता है root 3 by 4 side square ठीके अब root 3 by 4 आपने लेना है side square means side multiply side side है 20 20 multiply 20 4 बंजा 4 4 5 जा 20 अब इसकी आप multiply कर दीजे two five is a ten hundred यह हो गया और साथ में root 3 इसको as it is आपने रख देना है root 3 को यह आपका answer आ गया है नहीं simple वैसे अगर आपको root 3 solve करने के लिए कहा जाए आपकी class में तो आप इसकी जगा भी लेंगे 1.73 1.71 भी लेते हैं sorry 3 ही रखना है आपने 1.73 ठीक है वैसे आपने इतना ही रखना है यह भी सही है बिल्कुल आपका correct है next day 12th question 12th में the area of an equilateral triangle अब हमें एक equilateral triangle का area given है find the length of each side sides की length निकालने हैं तो हम पहले रिखेंगे area is equal to 64 root 3 meter square अब formula लिखेंगे यहाँ पर root 3 by 4 side square ठीक है side square is equal to 64 root 3 अब आप क्या करेंगे root 3 इधर उपर है multiply में यह इधर divide में जाएगा 4 divide में है multiply में तो side square is equal to 64 root 3 divided by root 3 multiply by 4 root 3 से root 3 आपने cancel कर देना है और यहाँ पर हम लिखेंगे side square is equal to अब यह किसका square होता है 64 और 4 को आप multiply कर लिजिए या अलग-अलग से भी आप लिख सकते हैं जैसे 64 आपका होता है 8 8 जा 64 8 का square और 4 होता है 2 का तो इसके ऊपर हम लिखेंगे square ठीक है अब दोनों तरह square है स्क्वेर से स्क्वेर कैंसर तो side is equal to आजाएग आपका 8 जा 16 मेटर ठीक है यह आपका 12 का अंसर है next 13 नेक्स्ट में आप देखें इसमें diagram हमें given है shaded portion का हमें area निकालने तो देखो आप यह बाहर वाली shape है हमारी square स्क्वेर में से अगर inner circle का area हम माइनस कर दें तो अपने आप हमारा area of shaded portion बच जाएगा तो आप कैसे लिखेंगे area of shaded portion shaded portion का area कैसे आएगा area of square minus area of circle ठीक है circle अब area of square होता है side multiply side ठीक है side multiply side और area of circle होता है pi r square अब देखो side तो इसकी 14 है तो आप यहाँ पे लिखेंगे 14 multiply 14 लेकिन pi की value 22 by 7 radius कितनी होगे radius होती बेटे यह पूरा जो है यहां से लेके यहां तक यह तो होता है diameter half होता है radius तो 14 का half हो जाएगा 7 तो radius आपकी आगई 7 तो आप लिखेंगे 7 multiply 7 क्योंकि square है तो 7 से 7 cancel 14 को 14 से multiply कर देते हैं पहले तो यह आपका आजएगा 196 ठीक है और माइनस में 12 सेवन और 22 सेवन जा 154 इसको हम माइनस करेंगे तो हमारा required answer आजएगा 6 माइनस 4 2 9 माइनस 5 4 ठीक है 42 cm square यह आपका एरिया आ गया इसी तरह से हम करेंगे next part को next part है हमारा B part B वले part में आप देखें टोटल है shape square square में से यह जो है one fourth of circle है ना चोथा हिसा circle का क्योंकि यह 90 डिग्री होता है और एक circle में 360 डिग्री होता है तो यह one fourth one fourth यहां पे तो यह one fourth one fourth half circle हो गया और half circle इधर से तो एक full circle हो गया clear हो रहा है point one fourth of circle है तो इस तरह के 4 circle है हमारे तो one fourth multiply four तो हम यहां पे लिखेंगे area of shaded portion area of shaded portion area of shaded portion is equal to area of square minus four multiply area of one fourth into area of circle ठीक है यह कैसे लिखा मैंने एक बटे चार फोर्थ हिस्सा जो है circle का यहां गिवन है अगर आप इसको मिलाएंगे तो चार हिस्से बनते है ना और ऐसे चार हिस्से यहां पर है तो फोर से फोर कैंसल मतलब area of circle तो square का area जो है 30 into 30 minus area of circle का formula क्या होता है पाई याड square तो पाई के वैली 22 by 7 radius इसकी है यहां से लेके यहां तक तो यह 7 है तो 7 into 7 7 से 7 cancel 3 3 9 900 यह हो गया minus 12 154 फिर से यह आ गया तो अब इसको minus कर देते है हमारा required answer आजएगा 9 10 में से 4 6 9 में से 5 4 और यहां बच गया 8 8 में से 1 7 cm square यह आपका area आ ठीक है next करते है find the area of trapezium the length of whose parallel sides are अब trapezium होता है जिसमें one pair जो है वो parallel होता है तो इसकी parallel sides की length 60 और 80 cm है the distance between these sides is 25 और इनके विज़ का distance इसको height बोलते हैं तो यह हमें तीनों चीजी given है तो area of trapezium का formula क्या होता है 1 by 2 a plus b into h ठीक है a और b है यह दोनों parallel side sum of parallel side तो 1 by 2 multiply sum of parallel side करना हमें 60 plus 80 और multiply में height है 25 तो यहां हम लिखेंगे 1 by 2 multiply इनको plus करते है 0 0 0 8 और 6 14 multiply 25 तो पर cancel कर देते हैं 2 7 जा 14 0 add as it is तो यह हो जाएगा आपका 25 7 जा 175 और 0 तो 1750 cm square यह आपका answer आ गया next में आप देखें the area of trapezium इसमें एरिया हमें given है तो हम यहां पर mention करेंगे area of trapezium 897 meter square इसमें if the parallel sides are of length दोनों parallel sides की length हमें given है what is the distance between the parallel sides that means height हमें इसमें निकाल के दिखानी है तो formula का हम use करेंगे 1 by 2 into a plus b into h is equal to 897 अब यहां पर 1 by 2 है as it is a plus b करना है हमें दोनों sides को plus 32 plus 46 into h is equal to 897 अब यहां पर divide वाले 2 है इसको shift कर सकते हैं उधर और इनको plus कर देते हैं 2 plus 6 8 7 78 multiply h is equal to 897 multiply by 2 और यहां पर कितना हो जाएगा आपका h is equal to 897 multiply by 2 divided by 78 अब हमें इसको cancel करना है अब आप देखे 3 पर यह cancel हो जाएगा बिलकुल 3 2 जा 6 3 6 जा 18 फिर से यहां पर 3 पर करते हैं 3 2 जा 6 2 29 3 9 जा 27 फिर 2 3 9 जा 27 ठीक है अब इसको हम cancel कर सकते हैं 3 ठीक है next आप देखें the area of trapezium इसमें भी इस question में भी हमें 16 वले में भी area of trapezium बोला गया है area कितना है 1100 meter square ठीक है 1100 meter square अब इसमें के करना है the distance between two parallel sides up distance means height दे रहिए और one of the parallel side और एक side है 70 find the length of other parallel side तो फिर से formula यूज करेंगे 1 by 2 a plus b into h यही formula था तो a एक side हमें निकालनी है तो उसको a ही रखेंगे हम plus b की जगह पे रखेंगे 70 जो दूसरी side है हमारी a की जगह पे आप रख सकते हैं कोई दक्कत नहीं है उसमें उसके बाद 20 है 20 है इसकी height तो height की जगह 20 is equal to 1100 ठीक है तो a plus 70 तो bracket में है इसको तो as it is रखना है इसके साथ जो multiply या divide में है अब multiply में है 20 यह जाएगा नीचे divide में और divide में है 2 यह जाएगा उपर टू पर कैंसल करें तो टेंजर 20 जीरो से जीरो कैंसल तो a plus 70 is equal to 110 तो a is equal to कितना जाएगा 110 माइनस 70 तो यह जाएगा बच्चे आपका 0-0 0 11-7 4 40 cm ठीक है next करते हैं तो इसमें हमें दिया गया है 17 question में find the area of quadulator quadulator का area हमें निकालना है the length of one of its diagonal एक diagonal हमें दिया गया है 56 cm और हमें बताया गया है the perpendicular distance from other two words बाकी जो दोनों words बच गए हैं वहां से perpendicular distance यह वाला हमें perpendicular distance given है 30 cm and 42 30 cm और 42 इसको बेटे हम बोलेंगे h1 और इसको h2 height 1 height 2 क्योंकि इसका formula जो बनेगा वह बनेगा हमारा area के लिए formula area of quadulator 1 by 2 into base base जो होगा हमारा diagonal ठीक है into h1 plus h2 यह आपका formula बनेगा यहां से 1 by 2 multiply base है हमारा 56 multiply h1 है 30 plus h2 है 42 अब यह 56 cancel हो रहा है 2 2 जा 4 2 8 जा 16 28 multiply इनको plus करते हैं 0 plus 2 2 4 plus 3 7 तो आपने क्या करना है 72 को multiply कर देना है 28 से तो answer आपका final answer बनेगा 2016 और यह centimeter में था तो centimeter square ठीक है centimeter square इस तरह से आपका answer आजेगा next question number 18 question number 18 में आप देखें the diagonal of a square field अब square the diagonal of square field square field जिसकी 4 साइडें बराबर होती है उसका diagonal जो है वह 90 meter है अब एक diagonal 90 meter है तो square का दूसरा भी same होता है तो इसका area हमें निकालना है तो हमें आप लिखेंगे area is equal to area is equal to कितना आएगा nine d1 multiply d2 divided by two यह इसका formula होता है तो आप लिखेंगे the area of square garden एक square garden का area हमें दिया गया है कितना है 450 square meter तो area हम लिखेंगे तरफ जाएगा multiply में तो d square is equal to 450 multiply by two तो d square हो जाएगा 450 को आपने multiply कर देना है two से ठीक है 900 हो जाएगा अब 900 किसका square होता है d square is equal to 30 square तो d की value आजाएगी आपकी 30 और meter ठीक है इस तरह से आपने diagonal निकाल देना है तो बच्चों यह था आपका chapter check up 15 और भी नए नए वीडियो आपको मारे चनल पर मिलते रहेंगे तो देखते रहें और subscribe करना ना भूलेगा धन्यवाद